Hello everyone, welcome to the channel the ZORAWAR CLASSES, the only channel on entire YouTube community जो आपको सिर्फ KVS PRT की तैयारी करा रहा है और ये प्राउडली हम पिछले दो साल से कर रहे हैं। बेटा कल सुबह आपको एक वीडियो मिली थी जिसमें हमने बात की थी कि अगर आपको सेल्फ स्टडी करनी है यानी कि खुद से तैयारी करनी है KVS PRT की, तो आप कैसे करेंगे। उसमें बताया था कि सबसे पहले आप सिलेबस देखेंगे, उस सिलेबस के बाद आप उसके टॉपिक्स देखेंगे। टॉपिक्स को कहां से करना है, एनसीईआरटी से करना है, ये आपको बताया गया था। एनसीईआरटी के बाद आप क्या करेंगे, अपने हैंड रिटन नोट्स बनाएंगे, उसके बाद आप रिवीजन करेंगे और जब आपको लगे कि हाँ आपकी तैयारी 80-85% हो चुकी है, सो आप to the syllabus mock test देंगे। यहाँ पे एक चीज ध्यान रखनी है, मॉक टेस्ट आपको वही देने हैं जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग हो, आउट ऑफ द सिलेबस नहीं देना है। तो ये बात की थी हमने कल सेल्फ स्टडी की, खुद से तैयारी कैसे करनी है। और इसमें मैंने एक बताया कि मंडे से मैं एक सीरीज स्टार्ट करने जा रहा हूं जो मंडे टू सैटरडे चलेगी और उसमें मैं आपको सिर्फ छह से सात मिनट में हर वीडियो में बताने वाला हूं कि कहां से कौन-कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं। अब बात करते हैं आज की वीडियो की, जिसमें हम बड़े कंफ्यूज होते हैं कई बार कि सर ठीक है सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, बट हमें एक थोड़ा सा डोज और चाहिए और वो डोज चाहिए हमें किसी कोर्स का। आज के टाइम पे आप देखते हैं ऑनलाइन का टाइम है, ऑनलाइन जमाना है, तो आपके पास यूट्यूब पे बिखरे पड़े हैं कोर्सेज, बहुत सारे कोर्सेज हैं और वो कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं कि हम कौन से कोर्स से जुड़े। सो बेटा आज वही बात करेंगे कि एक कोर्स में क्या फीचर्स होने चाहिए, उसमें क्या विशेषताएं होनी चाहिए कि वो आपके अपकमिंग एग्जाम जो भी आप देने वाले हैं उसमें आपकी हेल्प करे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं how to choose good course for your upcoming exams. Okay, so सबसे पहली चीज क्या होनी चाहिए, it should be to the syllabus to the topic. ये चीज मैं हमेशा कह रहा हूं, चीख चीख के कहता हूं पहले दिन से कि आप कोई भी एग्जाम की तैयारी करते हो, एक्स वाई जेड वो कोई भी एग्जाम है, सबसे पहले उसका सिलेबस देखिए, उस सिलेबस में क्या टॉपिक्स दिए हुए हैं वो देखिए, वो टॉपिक्स आपको कहां से पढ़ाए गए हैं। हम यहां पे पर्टिकुलर आज कोर्स की बात कर रहे हैं, वो टॉपिक्स वहां पे आपको कहां से पढ़ाए गए हैं। पिछला एग्जाम आपका कहां से आया था, एनसीईआरटी से आया था, जब हम 2018 की बात करते हैं। तो क्या जो आपको टॉपिक्स वहां पे बताए गए हैं, पढ़ाए गए हैं, वो एनसीईआरटी से कराए गए हैं? ये सब चीजें देखनी है। ओके, तो पहली चीज क्या हुई आपकी, it should be, your course should be to the syllabus to the topics. कुछ कोर्सेज मैंने देखे हैं उसमें बेटा आपको आउट ऑफ द सिलेबस पढ़ाया जाता है, एक्स्ट्रा पढ़ाया जाता है। मैं कहता हूं मत पढ़ो एक्स्ट्रा। जब आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं पूछा गया है, सो आप अपना सिलेबस तैयार करो ना बहुत अच्छे से, जो आपके वो 150 क्वेश्चंस आने वाले हैं वो तैयार करो ना पूरे टू द सिलेबस बहुत अच्छे से। सो एक्स्ट्रा मत जाइए, टू द सिलेबस रहिए। तो वो कोर्स अच्छा जो टू द सिलेबस है, पहली चीज। दूसरी चीज पे आते हैं, they should be DEMO classes. काफी सारे कोर्सेज होते हैं जो आपको DEMO क्लासेस नहीं देते हैं, यूट्यूब पे वीडियोस डालते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, आप एनरोल कर लेते हैं। लेकिन जो यूट्यूब पे वीडियोस होती हैं वो बिल्कुल अलग होती हैं। कहां से?
आपके COURSE से। COURSE में उस तरीके से पढ़ाया ही नहीं होता जैसे यूट्यूब पे वीडियोस डालते हैं। सो बच्चे हमेशा आप सबसे पहले DEMO क्लासेस देखेंगे। उस DEMO क्लासेस में आपको किन टीचर्स ने पढ़ाया हुआ है, कैसे पढ़ाया हुआ है, वो सभी कुछ चेक करेंगे और उसके बाद एक डिसीजन पे पहुंचेंगे, ठीक है ना। So DEMO classes must. Then feedback, students feedback. उस COURSE से कुछ स्टूडेंट्स तो जुड़े होंगे तो उनका फीडबैक क्या है, वो फीडबैक जानने के लिए वो कम्युनिटी टैब में भी डाल देते हैं। कई सारे यूट्यूब चैनल्स अपने कम्युनिटी टैब में डाल देते हैं, कई सारे यूट्यूब चैनल्स अपने लाइव में फीडबैक ले लेते हैं बच्चों से। तो थोड़ा सा वर्क कीजिए इस चीज पे, जाइए उसे देखिए अच्छे से, और बच्चों का क्या फीडबैक है वहां पर, वो चीज भी आपको ध्यान देनी है। तो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज हुई DEMO क्लासेस और फीडबैक उस COURSE में अच्छे से पता होना चाहिए आपको। Three, one teacher one subject. कई सारे कोर्सेज आपको ऐसे मिलेंगे कि एक दो टीचर ने आपको आठ आठ नौ नौ सब्जेक्ट्स पढ़ाए हुए हैं। बिल्कुल मत पढ़ना, ये मेरा पर्सनल है आप लोगों से, बिल्कुल मत जाना वहां पे, नहीं जाना है वो नहीं, उस गली बिल्कुल जाना ही नहीं है। क्योंकि बेटा एक टीचर मैक्सिमम एक या दो, मैं तो एक ही कहता हूं, मैक्सिमम दो सब्जेक्ट्स पढ़ा सकता है आपको और उसी पे ज्यादा मेहनत कर सकता है, वरना एक तो सबसे बेस्ट है। सो हमेशा ऐसा COURSE देखें जहां पे एक टीचर ने एक सब्जेक्ट लिया हुआ, चाहे वो हिंदी हो, चाहे वो साइंस हो, मैथ्स हो, कितना भी टफ हो, कितना भी इजी हो, बट एक टीचर एक सब्जेक्ट पढ़ाया आपको वहां पे, ठीक है ना। उससे टीचर की एफिशिएंसी बढ़ती है पढ़ाने में, वो मेहनत करता है। जब उसे पता है कि उसके पास दो सब्जेक्ट्स हैं तो वो मेहनत नहीं करेगा। आपको ऐसे बहुत सारे कोर्सेज मिलेंगे जो एक ही टीचर ने पढ़ाए हुए हैं या दो टीचर ने मिलकर पढ़ा दिए हैं, तो बेटा वहां पे एफिशिएंसी बिल्कुल खत्म हो जाती है। ये तीसरी चीज है। और चौथी सबसे इंपॉर्टेंट चीज, there should be mock test. और अगर आपका इंटरव्यू हो रहा है तो इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए भी गाइडेंस आपके पास होनी चाहिए। कई सारे एग्जाम्स हैं, जैसे हम KVS PRT की बात ही करते हैं तो वहां पे इंटरव्यू होता है, 15% वेटेज के साथ इंटरव्यू होता है। यहाँ पे 85% आपका रिटर्न प्लस 15% आपका इंटरव्यू, ये वेटेज रखता है। तो मॉक टेस्ट होने चाहिए। अब ये मॉक टेस्ट कैसे होने चाहिए? सो मॉक टेस्ट का भी एक DEMO जरूर होना चाहिए उस COURSE में, ठीक है ना, ताकि आपको पता लगे कि कैसे मॉक टेस्ट दे रहे हैं। और वो स्टैंडर्ड क्वेश्चंस के साथ होने चाहिए। जब आप DEMO एक देखेंगे तो उससे आपको पता लग जाएगा। उसी COURSE में इंक्लूड होने चाहिए, अलग से नहीं होने चाहिए। ये दोनों चीजें, इंटरव्यू प्रिपरेशन भी और मॉक टेस्ट भी। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो मैं आपको बता रहा हूं, there should be quality. Quality education होनी चाहिए, अच्छे से आपको समझाया हुआ हो सारी चीजें। और एक क्वालिटी का एक प्राइस होता है, ना तो बहुत ही ज्यादा हो, और मैं हमेशा कहता हूं कि ना बहुत ही कम हो। ऐसा भी नहीं कि आपको 500 रुपए में दे दिया, और ऐसा भी नहीं है कि आपको 7,500 रुपए में दे दिया, ठीक है ना। तो इस चीज का ध्यान रखना है। ये सारी चीजें एक अच्छे COURSE को बनाती है। ये डिपेंड करता है आप पर कि आप, मैं कह रहा हूं हर किसी का देखो, आपको परचेज करना है। हर किसी का कोर्स देखिए, हर किसी की DEMO क्लासेस देखिए, उसके बाद खुद चुनिए, क्योंकि बेटा आपको उसी से तैयारी करनी है। साथ साथ में आपको सेल्फ स्टडी भी करनी है। मैं एक चीज और बता दूं आपको, आप जुड़ गए किसी के कोर्स से इज गुड, बट बेटा सेल्फ स्टडी तो करनी पड़ेगी, ये चीज तो मानकर चलो। ओके जी, ठीक है। अब बात करते हैं हम हमारी ZORAWAR CLASSES के KVS PRT course की। अगर मैं इसको चारों पांचों पॉइंट्स को देखूं तो क्या हम इस पे खरे उतरते हैं, मैं आपको बता देता हूं। देखिए, हमारा कोर्स टू द सिलेबस है, टू द टॉपिक्स है, ये सब सभी बच्चों को पता है। हमने NCERT क्लास सिक्स टू टेंथ कराया हुआ है, ठीक है बेटा। सिर्फ यहां पे बता रहा हूं मैं, भरोसा करने वाली बात नहीं है, वो आप खुद चेक करना जाके। हमने आपको DEMO क्लासेस दी हुई हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में नीचे मिल जाएगा, आपको DEMO क्लास देखनी हो तो आप देख सकते हैं। फीडबैक बच्चों का हमने दो बार हमारे कम्युनिटी टैब में लिया हुआ है, आप वो जाके देख सकते हैं, आपको पता लग जाएगा वहां पे हज, मतलब हजारों तो नहीं लेकिन सैकड़ों बच्चों ने वहां पे अपना फीडबैक दिया हुआ है, तो आपको वहां से पता लग जाएगा कि हमारा कोर्स कैसा है। जी बिल्कुल, एक टीचर ने एक सब्जेक्ट पढ़ाया हुआ है, सारे के सारे स्टार टीचर्स थे हमारे जितने भी कोर्स में हैं, एक एक टीचर स्टार टीचर है अपने आप में, अपनी पर्सनैलिटी में, अपने सब्जेक्ट को लेके। किसी भी एक टीचर से हमने दो या तीन सब्जेक्ट्स नहीं पढ़वाए हैं, ठीक है। बात करते हैं मॉक टेस्ट की। तीन मॉक टेस्ट हम अभी तक डाल चुके हैं, जिसमें से एक हमने DEMO दिया हुआ है। तो अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो ZORAWAR CLASSES की एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, स्टोर सेक्शन में जाइए, KVS PRT का वहां पे आपको आ, कोर्स मिलेगा, उसके मॉक टेस्ट में जाओ, वहां पे एक मॉक टेस्ट आपको फ्री मिलेगा, अटेम्प्ट करके देख सकते हैं। इंटरव्यू प्रिपरेशन की वीडियोस जो हैं, गाइडेंस जो है आपको दी जाएगी at the time of interview, जो बच्चे आगे बढ़ेंगे। तो हम ये सब चीजें आपको ऑफर कर रहे हैं। सो, अगर आप, सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपकी यहाँ पे DEMO क्लासेस हैं, तो अगर आप चाहते हैं हमारे साथ जुड़ना तो हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन में DEMO क्लास मिल जाएगी, वो जरूर देखिएगा। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे मिल जाएगा, वो जरूर देखिएगा। और अगर उसके बाद आपको लगता है कि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो बेटा हमारा ऐप the ZORAWAR CLASSES आप Play Store से डाउनलोड कर सकते हैं। Play Store से डाउनलोड करने के बाद आप स्टोर सेक्शन में जाएंगे, आपने डाउनलोड कर लिया, डाउनलोड करने के बाद आप जाएंगे स्टोर सेक्शन में, ऐप में ही मिलेगा आपको। स्टोर सेक्शन में जाने के बाद आप सिंपली KVS PRT का कोर्स वहां से देखेंगे और वो ले लेंगे। सर सारी बातें बता दी, अब प्राइस तो बताइए। बेटा हमारा प्राइस है टू फोर डबल नाइन और ये आपको डिस्काउंटेड प्राइस चल रहा है up to this Sunday, that's mean कल रात बारह बजे तक। तो अगर आप चाहते हैं आप हमारी DEMO क्लासेस देखिए, उसके बाद आप फैसला कीजिए। टू फोर डबल नाइन में यहाँ पे हम कितनी चीजें दे रहे हैं आपको, पंद्रह मॉक टेस्ट दे रहे हैं हम, यहाँ पे आपको एंटायर कवरेज दे रहे हैं पूरे सिलेबस की to the topic from NCERT, ठीक है। और साथ साथ में हम आपको अपना इंटरव्यू कोर्स भी दे रहे हैं जो कि गाइडेंस होगी प्रॉपर आप लोगों को इंटरव्यू के टाइम पे जो बच्चे आगे बढ़ेंगे। तो ये तीनों चीजें मिल रही हैं आपको टू फोर डबल नाइन में with one teacher one subject, हमारे स्टार टीचर्स के साथ। हर टीचर की अपनी अलग-अलग खासियत थी, हर टीचर ने अलग-अलग तरीके से, अच्छे तरीके से, बेस्ट तरीके से वहां पे पढ़ाया हुआ। ठीक है बच्चों, सो दैट्स इट। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको DEMO क्लास के लिंक भी मिलेंगे, आपको हमारी ऐप का लिंक भी मिलेगा, आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक भी मिलेगा। तीनों चीजें देखिए और खुद डिसीजन लीजिए। और बेटा अलग-अलग सोर्सेज भी आप चेक कर सकते हैं। फिर से बता दूं, ऑफर परसों रात या सॉरी कल रात संडे रात बारह बजे तक ही रहेगा। उसके बाद इसका प्राइस रिवाइज होके टू ट्रिपल नाइन कर दिया जाएगा। ठीक है, एंड मोस्ट प्रोबेबली मंडे से, नेक्स्ट मंडे, ये वाला नहीं, नेक्स्ट मंडे से आपकी क्लासेस स्टार्ट कर दी जाएंगी। आपको टेलीग्राम पर अपना जो हमारा टाइम टेबल होगा वो भेज दिया जाएगा। मैंने फैसला कर लिया है कि मैं आपकी तैयारी सफर नहीं होने दूंगा। ZORAWAR CLASSES ने जो ठाना था वो करेंगे, हम लोग सब साथ में मिलके करेंगे बेटा। आगे एक साथ जाएंगे, KVS में एक साथ लगेंगे और फिर मिलते हैं अलग-अलग स्कूलों में अलग-अलग ट्रेनिंग्स पे, जो मैंने स्टार्टिंग में वादा किया था आप लोगों से। चलिए, bye everyone, take care, God bless you all, love you so much, bye bye.